shark tank india में अभी एक रिसेंटली एक यूनिक स्टार्टअप आया था जो कि लोगों को एक सर्विस देता है और वो भी एक्सीडेंट से बचाने के लिए। तो वो कौन सा ऐसा स्टार्टअप है? टेक हेलमेट की स्टार्टअप जो कि shark tank india में आई थी इन्वेस्टमेंट लेने के लिए। तो क्या इस स्टार्टअप को इन्वेस्टमेंट मिला या फिर नहीं मिला, और मिला तो क्यों मिला और कितना मिला, इन सब सभी चीजों पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। सिर्फ वो एक हेलमेट नहीं है जो कि नॉर्मली हम लोग बाइक राइड करते हैं तो हेलमेट पहनते हैं, वो नहीं है ये। मुझे ये क्यों अच्छा लगा? Because ये एक ऐसा स्टार्टअप है जो कि लोगों को हेल्प करता है एक्सीडेंट से बचाने के लिए। लाइक like, मैं ऑलवेज जो अपने वीडियो में बोलता हूं, जहां लोगों को प्रॉब्लम दिखती है वहां एंटरप्रेन्योर्स को अपॉर्चुनिटी दिखती है। तो इस स्टार्टअप के फाउंडर्स को क्या प्रॉब्लम दिख रही थी? Because India में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि डेली बाइक एक्सीडेंट में मरते हैं और बाइक एक्सीडेंट बहुत केस हाई है इंडिया में, होता ही होता है। लाइक उनका ये कहना है कि उनके फ्रेंड का इसी चीज में एक्सीडेंट हो गया था, बाइक एक्सीडेंट, that's why उन्होंने इस स्टार्टअप का इनोवेशन करने के बारे में सोचा। तो ये जो एल्टोर एक ये टेक हेलमेट है, ये नॉर्मली जो नॉर्मल हेलमेट हम लोग यूज करते हैं उससे डिफरेंट क्यों है? Because जब वो shark tank india में आए और स्टार्ट उन्होंने किया पिच करना इन फ्रंट ऑफ शार्क्स, तो उनका ये कहना है कि ये जो हेलमेट है ये हेल्प कैसे करती है। लाइक like, हमारे इंडिया में कोई भी नॉर्मल हेलमेट पहन के जा रहा हो बाइक पे, ठीक है, तो क्या होता है कि किसी का एक्सीडेंट अगर होता है, ठीक है, तो पुलिस को पहुंचने में और लोग को पता नहीं चलता है कि कौन सा बंदा है, या फिर उनके फैमिली वाले को अभी जल्दी इन्फॉर्मेशन पहुंचता नहीं है और वो कहीं भी एक्सीडेंट करके गिरे हुए हैं और डेथ हो जाती है। तो इस सब चीजों को सॉल्व करने के लिए, और ऐसा मार्केट में कोई प्रोडक्ट नहीं था जो कि एक्सीडेंट से बचाए आपको, और मोस्टली इन बाइक्स, बाइक्स के ऊपर में और भी हेलमेट में। तो इन सभी फाउंडर्स ने ये सोचा कि हम एक हेलमेट रेडी करेंगे, वो भी टेकी हेलमेट, जिसके अंदर सारे फीचर्स हम लोग इनबिल्ट डालेंगे। सारे फीचर्स लाइक क्या होगा इसके अंदर, तो कोई भी अगर हेलमेट पहन के राइड कर रहा है बाइक को, ठीक है, तो एक ऐप है इनका, ऐप से उनका हेलमेट कनेक्टेड होता है, ठीक है। जैसे ही कोई अगर कॉल करता है और बाइक आप राइड कर रहे हैं, तो आप इस उस हेलमेट के अंदर में ऐसा फीचर दिया हुआ है कि अगर आप स्वाइप करते हैं तो कॉल उठ जाएगा, ठीक है। अगर स्वाइप फिर से करते हैं यहीं पर, कहीं आपको फोन निकालने की जरूरत नहीं है जिससे एक्सीडेंट होने की चांसेस होती है। उसके बाद स्वाइप डाउन या स्वाइप, स्वाइप अप करते हैं तो कॉल कटता और पिक होता है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर फीचर ये है कि अगर आप आ, कहीं पे ऐसा फील कर रहे हैं कि आपका, आप अनसेफ हैं, एक्सीडेंट आपका होने वाला है, ठीक है, तो आप जो भी आपके कॉन्टैक्ट्स आपने सेव कर रखे हैं, लास्ट टाइम जो आपने सेव किया होगा, प्री सेट पहले से कर रखे हैं, तो उसके पास एसओएस का एक सिग्नल जाएगा उन सभी कॉन्टेक्ट्स पे आपके जो भी जानने वाले हैं, यानी कि उसे बचा लिया जाए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि उस हेलमेट में वॉइस कमांड है। वॉइस कमांड लाइक अगर आप कुछ आ, बोलते हैं गूगल को कि हमें ये लोकेशन दिखाओ या इस लोकेशन पे लेके चलो, तो वो लोकेशन पॉपअप करके बता देगा उस ऐप के अंदर में, ठीक है। अब ये हेलमेट और ज्यादा अच्छा क्यों है, वाइल आप राइड कर रहे हैं, ठीक है, आपका एक्सीडेंट होता है किसी भी ट्रक से, किसी भी गाड़ी से, किसी भी चीज से, ठीक है, होगा टक्कर होते ही वो जो ऐप है और वो जो हेलमेट है वो डिटेक्ट कर लेगा कि आपका एक्सीडेंट हुआ है। डिटेक्ट करने के बाद में वो तुरंत नोटिफिकेशन जो है आपके सारे कॉन्टैक्ट वालों को, उसके बाद जो भी एसओएस पे पुलिस कमांड है उन सभी को लोकेशन लोकेशन वाइज और उनको नोटिफिकेशन जाएगा कि ये एक्सीडेंट इनका हुआ है, ठीक है। इस टाइप का फीचर है। लाइक इस पे जैसे अश्विनी ग्रोवर का ये पूछना था कि आप ये बताओ कि मान लो कि एक्सीडेंट हुआ है और फोन टूट जाए तो उसमें कैसे होगा, क्योंकि क्रॉस क्वेश्चन तो आते ही हैं। यही एक्सीडेंट होता है और फोन टूट भी जाता है तो ब्लूटूथ के द्वारा वो कनेक्शन बना रहता है, जो लास्ट जो राइट जहां पे आपका लोकेशन पे जहां पे आपका एक्सीडेंट हुआ है तो वो ब्लूटूथ के द्वारा वो लोकेशंस भेज दिया जाएगा कहाँ पे, तो आपके जो भी रिलेटिव्स हैं, जो भी कॉन्टेक्ट्स हैं या फिर जो भी पुलिस स्टेशन है नियरेस्ट, वहां पे लोकेशन सेंड कर दिया जाएगा, तो वो आके बचा लेंगे। तो फिर शार्क्स के पास से एक ये क्वेश्चन आया कि सब कुछ अच्छा है, लेकिन मुझे ये बताओ कि हम आपके स्टार्टअप पे इन्वेस्ट क्यों करें, क्योंकि ये एक ऐसा तो नहीं आप एक हेलमेट कंपनी बना रहे हो, क्या यूनिक है, क्या यूएसपी है। तो उन सभी फाउंडर्स का ये कहना है कि ये सिर्फ एक हेलमेट कंपनी नहीं, हम हेलमेट नहीं बना रहे हैं, क्योंकि हेलमेट लाइन में बहुत कंपटीशन है, और भी लोग हैं, और भी लोग काम कर रहे हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हो, तो ये टैक्स से जुड़ा हुआ है। इंडिया में अभी ऐसा कोई ब्रांड नहीं आया जो कि एक हेलमेट के अंदर सब कुछ चीजें फिक्स की हुई हो जो कि आपको एक्सीडेंट होने से बचा ले, ठीक है, ऐसा कोई भी नहीं है अभी, और ये थोड़ा सा अलग है, अलग हम काम कर रहे हैं। तो फिर शार्क्स का ये पूछना था कि फिर तो इसका कॉस्ट भी ज्यादा होगा, तो उनका ये कहना है कि हाँ कॉस्ट ज्यादा है, इसका एक हेलमेट का जो रेट है वो पांच हजार रुपए है, एक हेलमेट का रेट फाइव थाउजेंड, because क्योंकि इसके अंदर फीचर ही बहुत है। तो शार्क्स ने पूछा कि आपका डिमांड क्या है, तो इनका डिमांड था पचास लाख रुपए इनको चाहिए है और वो भी पांच परसेंट इक्विटी पे। तो शार्क्स ने पूछा कि आप कितना सेल कर चुके हो, तो उनका ये कहना है कि सौ हेलमेट्स उन्होंने सेल कर रखा है अभी तक और पांच सौ हेलमेट का प्री पेड ऑर्डर्स हैं उनके पास में, तो ये अच्छा नंबर है। तो फिर ज्यादा जो इंटरेस्ट जिन्होंने लिया इस कंपनी पे, स्टार्टअप पे, वो है फर्स्ट नमिता थापर और अमन गुप्ता। फिर शार्क्स ने पूछा कि ठीक है, आपका पाँच हज़ार का है ये प्रोडक्ट, लेकिन और इसका रेवेन्यू अर्न करने का तरीका क्या है? फाउंडर्स का ये कहना है कि ऐप जो है हमारा, ठीक है, इस ऐप का हम एक मेंटेनेंस चार्ज भी लेंगे 99, ठीक है, वो एक होगा वन टाइम का होगा जिसको आपको पे करना होगा, तो इससे कमाते हैं। तो शार्क्स का कहना है यार ये तो काफी ज्यादा अमाउंट है आपका हेलमेट का, तो कितना सेव करते होगे, क्या मार्जिन बचता नहीं है इसके अंदर। और फिर शार्क्स ने कहा कि ऐसा क्यों है, फाइव थाउजेंड का आप हेलमेट सेल कर रहे हो, आपका मार्जिन इसमें बच नहीं रहा है, तो ये तो प्रॉब्लम वाली बात है। तो फिर उस फाउंडर का ये कहना है कि ये इसलिए हो रहा है because India में अभी क्या है, वो जो कोविड के कारण जो सभी चीजें मिल नहीं रही हैं जो कि टैक्स रिलेटेड होता है, that's why ये थोड़ा कॉस्टली पड़ रहा है। तो शार्क्स ने कहा कि हम क्यों इन्वेस्टमेंट करें इसके ऊपर जब आपका एक जो ग्रॉस मार्जिन है वो सेव नहीं हो रहा है आपके पास, ठीक है, जो आप बचत कहते हैं, आपका बचत कम हो रहा है, आप लगा ज्यादा रहे हो इसे मैन्युफैक्चर करने में। तो इस फाउंडर का कहना है कि हमें अभी तो ये पड़ रहा है, ये चार हजार रुपए का बनाने में हो रहा है, प्राइस लग रहा है, लेकिन हम फ्यूचर में इसको तीन हजार तक कर सकते हैं। तो नमिता थापर का ऑफर ये है, पचास लाख रुपए उन्होंने कहा कि मैं दूंगी, लेकिन वो भी बीस परसेंट इक्विटी पे। तो बीस परसेंट इक्विटी काफी ज्यादा लगा इन सभी फाउंडर्स को। उसके बाद फिर अमन गुप्ता, उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया इसके ऊपर कि मैं इस पे फंड कर सकता हूँ, इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ, लेकिन मेरा जो है मैं आपको पचास लाख रुपए दूंगा, वो भी दस परसेंट पे, क्योंकि वो इसलिए ज़्यादा इंटरेस्टेड हुए इस स्टार्टअप पे because क्योंकि डी टू सी में ये स्टार्टअप भी काम कर रही है, ठीक है, ज़्यादातर अपना जो सेल कर रही है, और अमन गुप्ता का जो वेरेबल ब्रांड्स हैं, स्मार्ट वॉच है, ठीक है, ईयरबड्स है, तो अमन गुप्ता का टेक पे ना बहुत ज़्यादा बिलीव होता है और वो इंटरेस्टेड होते हैं, तो हेलमेट्स में काफ़ी इंटरेस्टेड हुए हैं, that's why वो दस परसेंट इक्विटी पे पचास लाख रुपए देने के लिए तैयार हो गए। तो नमिता थापर ने भी अपना ऑफर चेंज करके उन्होंने कहा कि मैं भी दस परसेंट ही कर देती हूँ। तो फिर पीयूष बंसल, उसके बाद अनुपम मित्तल, अश्नीर ग्रोवर, इन सभी ने मिल के कहा कि हम भी आपको पचास लाख रुपए देंगे, हमें दस परसेंट इक्विटी चाहिए। तो शो जो इस स्टार्टअप के जो फाउंडर्स हैं अल्टॉर के, उन्होंने काफ़ी सोचा, बाहर जाके प्लानिंग किया। At the end Aman Gupta और नमिता थापर दोनों ने मिल के कहा कि हम दोनों आएंगे आपके स्टार्टअप में और पचास लाख रुपए देंगे और दस परसेंट इक्विटी पे। तो फिर काउंटर ऑफर फाउंडर्स ने किया इस स्टार्टअप के और कहा कि ये ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा सा कम आप कर लो, because जो अमन गुप्ता हैं वो काफ़ी इंटरेस्टेड थे इस स्टार्टअप पे, because बहुत काफ़ी टेकी है और काफ़ी अच्छा यूनिक प्रोडक्ट है ये, मार्केट में पहली बार है ऐसा आया है इंडिया में वो भी। तो सेवन परसेंट का जो काउंटर ऑफर था इन सारे फाउंडर्स की तरफ से, अल्ट्रोस के फाउंडर्स की तरफ से, कि सात परसेंट इक्विटी पे आप पचास लाख रुपए मुझे दे दो। तो तैयार हो गए सारे जो अमन गुप्ता है और नमिता थापर की चलो दे देते हैं। तो एट the end हम ये देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट क्यों हुआ इसके ऊपर, ठीक है, रीजन क्या है। तो ये हेलमेट सभी एक जो मार्केट में हेलमेट मिलता है उससे अलग है, ये आपकी जान बचा रहे हैं, ठीक है। अगर पांच हजार रुपए का भी ये हेलमेट है तो उतना कोई बड़ा अमाउंट भी नहीं है, जहां तक मेरे हिसाब से मैं समझू तो, क्योंकि आप एक कोई खराब सा हेलमेट पहन के निकलते हो मार्केट में, बाइक के ऊपर में कहीं भी जाते हो, तो आप जो नॉर्मल हेलमेट यूज करते हो, ठीक है, उसके कारण अगर आपकी जान चली जाए, जो कि कीमती जान है, ठीक है, जो कि वो एक छोटा सा कम रेट का जो हेलमेट है वो अफोर्ड नहीं कर सकता है आपका कीमती जान, ठीक है, तो आप उस चीज को अवॉइड करो। अगर ये पांच हजार का हेलमेट है जो कि आपका ये कीमती इंपॉर्टेंट जो आपका लाइफ है वो सेव कर रहा है पांच हजार रुपए में, वन टाइम इन्वेस्टमेंट में, ठीक है, आप उसे पहन के आराम से कहीं जा रहे हो जहां पे आपको टेंशन नहीं है, अगर आपको एक्सीडेंट भी आपका होता है तो वो कमांड आपके घर वालों तक पहुंचा देगा, जहां पे लोगों को, लोगों के घर वालों को पता भी नहीं चलता था कि मेरा घर का सदस्य मार्केट में निकला है बाइक लेके, कहाँ पे एक्सीडेंट हो गया, कैसे हुआ, और खबर भी नहीं पहुंचती थी अगर एक्सीडेंट हो भी जाता था तो, है ना। तो वहां पांच हजार कोई बड़ी चीज नहीं है अगर देखा जाए तो। मुझे ये जो स्टार्टअप है ये काफी अच्छा लगा, इसमें इन्वेस्टमेंट करने का रीजन काफी अच्छा है। तो आप अगर चाहते हैं तो इस टाइप के मॉडल में भी आप भी अपना एक स्टार्टअप कर सकते हैं हेलमेट में, या फिर इससे सिमिलर कोई स्टार्टअप जिसमें टेक में, और अगले साल अगर shark tank india में जाते हैं तो आपको काफी प्रॉफिटेबल होगा आपके लिए। और because take की जो स्टार्टअप्स इंडिया में बहुत लॉन्च हो रही है, और अगर आप इसमें करते हैं टेकी चीजों में तो आपको हो सकता है आपके स्टार्टअप पे इन्वेस्टमेंट हो जाए, फंडिंग आपको मिल जाए। एक और मॉडल है जो जिसपे ये काम कर रहे हैं, लाइक शार्क्स ने कहा कि मान लो कि ये जो आपका जो डिवाइस है, ठीक है, ये आप हेलमेट है, चाइना वाले देख लेंगे वो भी इसको मैन्युफैक्चर कर देंगे, ठीक है, और भी कोई भी मैन्युफैक्चर कर देगा इसे, ठीक है, तो आपका तो गया वो। तो इनका ये कहना है कि हम लाइसेंस बेस पे इसको पेटेंट करा के रखते हैं, लाइसेंस बेस पे ये दे, मतलब कि किसी को लाइसेंस दे सकते हैं। बड़ी बड़ी जायंट कंपनीज हैं, अगर चाहते हैं उनके लिए कोई बड़ी चीज नहीं है, आर एन डी करना उनके लिए ऐसा नहीं कि उनको आर एन डी करना पड़ जाएगा, है ना, हमने सब कुछ करके रखा हुआ है और ये हम लाइसेंस बेच सकते हैं, किसी को भी दे सकते हैं हम लाइसेंस, मतलब कि कोई हमसे लाइसेंस लेके मैन्युफैक्चर करके मार्केट में सेल कर सकता है। तो ये भी अच्छा मॉडल जिससे वो अर्निंग कर सकते हैं इन द फ्यूचर, ठीक है गाइस। तो ये अच्छा था कॉन्सेप्ट मॉडल स्टार्टअप इंडिया में, और इस मॉडल पे इन्हें फंडिंग मिला है। तो अगर आपके पास भी कुछ है इस टाइप का आइडिया तो आपको भी फंडिंग मिल सकता है। मिलता है आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस भी करिएगा। This is Aadarsh and you are watching Business Skill with Aadarsh Singh, signing off.